अच्छी बात नहीं है। Basics of English grammar. English grammar के बेसिक चीज़ों को देखते हैं, क्या है बेसिक चीज़ें। तो लेटर क्या होते हैं, अल्फ़ाबेट क्या होते हैं, वर्ड क्या होते हैं और सेंटेंस क्या होते हैं और paragraph. आज के इस लेसन में हम यही देखेंगे। लेटर का मीन्स होता है अक्षर या फिर आप वर्ड बोल सकते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज को परिभाषित करने के लिए जो पहली ज़रूरत होती है उसको लेटर कहते हैं। मतलब इंग्लिश लैंग्वेज की जो परिभाषा है, इंग्लिश लैंग्वेज को हम तब तक डिफाइन नहीं कर सकते हैं जब तक लेटर ना हो। लेटर के बिना इंग्लिश लैंग्वेज अधूरा है। नंबर ऑफ letters मतलब लेटरों की संख्या 26 लेटर होते हैं, जिसमें 5 वावेल्स होते हैं और 21 कॉन्सोनेंट जिनको व्यंजन बोलते हैं। लेटर के बाद हमारा अल्फ़ाबेट होता है। अल्फ़ाबेट का मीन्स होता है वर्णमाला या फिर अक्षरमाला। मतलब ए से लेकर जो जेड तक पूरे समूह होते हैं, ए से लेकर जेड जेड तक जो 26 वावेल और कॉन्सोनेंट होते हैं, इन दोनों को मिलाकर अल्फ़ाबेट बोला जाता है। यदि आपसे पूछा जाएगा कि अल्फ़ाबेट कितने होते हैं तो अल्फ़ाबेट वन होते हैं। मतलब पूरे ए से लेकर जेड तक जो पूरा समूह, इस समूह को अल्फ़ाबेट बोलते हैं, न कि ए बी सी इन सभी को अल्फ़ाबेट बोलते हैं। तो ये अब आपको यहाँ से लेटर और अल्फ़ाबेट में, अल्फ़ाबेट में का मतलब पता चल गया होगा कि अल्फ़ाबेट क्या होते हैं और लेटर क्या होते हैं। उसके बाद हमारा होता है वर्ड। वर्ड मतलब शब्द होता है। अ ग्रुप ऑफ letters, लेटरों का समूह, विच मैक्स जो बनाता है कंप्लीट सेंस, पूर्ण अर्थ या भाव, इज कॉल्ड ए सेंटेंस, उसको हम सेंटेंस कहते हैं, वाक्य कहते हैं। मीन्स जो हमारा वर्ड होता है ये लेटर से मिलकर बना होता है। जैसे देखते हैं example D O G dog, dog मतलब कुत्ता होता है। देखिए यहाँ पर जो डॉग वर्ड है, जो शब्द है, इस यह तीन लेटर से मिलकर बना है, डी से, ओ से और जी से, जिसका मतलब होता है कुत्ता। लेकिन इसी को हम पहले डी राइट कर दें, उसके बाद जी राइट कर दें, उसके बाद ओ राइट कर दें, तो यहाँ पर हम देखते हैं जो लेटर, तीन लेटर इसमें भी है, वही तीन लेटर इसमें भी है। इसका कुछ मतलब होता है या कुछ अर्थ निकलता है, इसलिए इसको हम वर्ड बोलते हैं। लेकिन वही तीन लेटर यहाँ पर मौजूद है, लेकिन उसका कुछ मतलब नहीं निकल रहा है, इसलिए इसको हम वर्ड नहीं बोलेंगे। वैसे मैन मतलब आदमी होता है, कैट मतलब बिल्ली, ऐसे बहुत सारे वर्ड हम ले सकते हैं। यहाँ पर यम एन ए मतलब जो तीन लेटर यहाँ पर मौजूद है वही तीन लेटर यहाँ पर भी मौजूद है, लेकिन इसका मतलब होता है, मतलब मैन मतलब आदमी, मतलब इसका कुछ अर्थ निकल रहा है, इसलिए हम इसको वर्ड बोलेंगे। और यहाँ पर वही तीन लेटर है, अर्थ नहीं दे रहा है, इसलिए हम इसको वर्ड नहीं बोलेंगे। सिंपल सा मतलब है कि जो हमारा जो हमारा वर्ड होता है लेटर से मिलकर बना होता है, एक लेटर या कई लेटरों से मिलकर बने होते हैं, लेकिन हाँ उसका कुछ मतलब होता है। और यहाँ पर आपको और जान लेना चाहिए कि जो हमारा वर्ड होता है एक शब्द का भी, एक लेटर का भी हो सकता है। जैसे ए, ये मतलब होता है एक, तो हमारा एक वर्ड हमारा जो है एक लेटर्स का भी हो सकता है, इसको आपको ध्यान देखना। उसके बाद हमारा आगे है सेंटेंस। सेंटेंस मीन्स होता है वाक्य, सेंटेंस का हिंदी मीन्स होता है वाक्य। अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, शब्दों का समूह, विच मैक्स जो बनाता है कंप्लीट सेंस, पूर्ण भाव इज नोन एज, कहते हैं सेंटेंस। मीन्स कि इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा सेंटेंस होता है कई वर्डों से मिलकर बना होता है जिसका कुछ मतलब होता है। चलिए एग्जाम्पल से इसको देखते हैं। Ram is a boy, Ram एक लड़का है। देखिए यहाँ जो हमारा ये पूरा सेंटेंस है ये तीन वर्ड से मिलकर फोर, चार वर्ड से मिलकर बना है, लेकिन वही चार वर्ड यहाँ पर भी मौजूद हैं, तो इसको हम सेंटेंस बोलेंगे। जो चार वर्ड यहाँ है वही चार वर्ड यहाँ पर है, इसका कुछ मतलब है, इस पूरे का कुछ मतलब है। मतलब राम में एक लड़का है, यहाँ पर सेंस अर्थ दे रहा है, इसलिए इसको हम सेंटेंस बोलेंगे, लेकिन इसको हम सेंटेंस नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि इसको यदि हम इंग्लिश में यदि वर्ड को आगे पीछे कर देते हैं, एक अरेंज में नहीं रहता है, तो वह मतलब नहीं देता है, इसलिए हम इसको सेंटेंस नहीं बोल सकते। वैसे Rohan is going to market, Rohan बाजार जा रहा है, तो यहाँ पर इसको यह, यह कई वर्ड से मिलकर बना है, इसको हम सेंटेंस बोलेंगे। इसको वही वर्ड्स यहाँ पर भी मौजूद हैं, लेकिन हम इसको सेंटेंस नहीं बोलेंगे क्योंकि यह कोई अर्थ नहीं दे रहा। मतलब जो वर्ड यहाँ पर मौजूद वही वर्ड यहाँ पर, जो वर्ड यहाँ पर मौजूद है वही वर्ड यहाँ, इसका कुछ मतलब हुआ इसलिए इसको हम सेंटेंस बोलेंगे, और इसका मतलब नहीं हुआ इसलिए इसको हम सेंटेंस नहीं बोलेंगे। सिंपल सी बात है कि जो हमारा वर्ड होता है वो लेटर से मिलकर बना होता है और वर्ड से मिलकर सेंटेंस बनता है। लेटर से मिलकर वर्ड बनता है और वर्ड से मिलकर सेंटेंस बनता है, और सेंटेंस paragraph, paragraph का मीन्स होता है वाक्यांश। अ ग्रुप ऑफ सेंटेंस, वाक्यों का समूह, विच मैक्स जो बना, बनाता है complete sense is known as paragraph. इसका मतलब क्या हुआ कि जो paragraph होता है वो कई सेंटेंस से मिलकर बनता है। मतलब यहाँ पर राम इज बॉय, राम एक लड़का है, हिज फादर उसके पिताजी इज अ डॉक्टर, उसके पिताजी एक डॉक्टर हैं। He study in class six, वह क्लास सिक्स में पढ़ता है। He goes to school daily, वह विद्यालय डेली जाता है। He is also a good player, वह एक अच्छा खिलाड़ी है। तो यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक इसमें कई सेंटेंस मौजूद हैं। तो यदि कई सेंटेंस मौजूद होते हैं तो हम उसको क्या बोल देते हैं, paragraph. तो अब आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा कि लेटर से मिलकर वर्ड बनते हैं, वर्ड से मिलकर सेंटेंस बनते हैं और सेंटेंस से मिलकर paragraph बनता है जो किसी लैंग्वेज को परिभाषित करता है। बिना लेटर का हम किसी भी लैंग्वेज को परिभाषित नहीं कर सकते हैं, चाहे hindi हो, उर्दू हो, इंग्लिश हो, कोई भी लैंग्वेज है तो बिना लेटर का कोई भी लैंग्वेज डिफाइन नहीं हो सकता, परिभाषित नहीं हो सकता। ये बेसिक इंग्लिश की बहुत बेसिक ज़रूरी चीज़ें हैं जो हम लोगों को ज़्यादातर पता नहीं होता है, तो इसको आप अच्छे से समझ लेंगे एक दो बार इस video को देखकर आप बहुत अच्छे से इसको समझ लेंगे।